हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपको Legendre Function का नेक्स्ट लेक्चर लेके आया हूं। इससे पहले मैंने आपको तीन लेक्चर करा दिए हैं और एक एमसीक्यू क्वेश्चन में भी छोटा सा लेक्चर करा दिया है। आज मैं इतना इंपॉर्टेंट लेके आया हूं कि हर साल इसमें से दो फॉर्मूले एग्जाम में आते हैं। आज मैं आपके RecurenceFormula कवर कराऊंगा। इसमें छह फॉर्मूला हैं और छह के छह फॉर्मूले प्रूफ कराऊंगा। ठीक है, तो आज की वीडियो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं हर रोज हायर एजुकेशन की वीडियो अपलोड करता रहता हूं। तो चलिए मैं लिखता हूं सबसे पहले RecurenceFormula फर्स्ट, उसमें क्या क्या यूज होगा वो बताऊंगा, तब प्रूफ करूंगा RecurenceFormula फर्स्ट। और सच बताना कमेंट करके कि फॉर्मूला फर्स्ट आपकी समझ में आया या नहीं। तो चलिए लिखते हैं। RecurenceFormula फर्स्ट फॉर्मूला है, ये होता है two n plus one x P n x. यहां मैं x लिख दूं तो ठीक है, नहीं भी लिखूं तो इसके अंदर होता है, तो आप ये मत कहना कि यहां x कहां गया, ठीक है, x इसके अंदर होता है। Equal to n plus one P n plus one x minus n P n minus one x, ये फॉर्मूला होता है पहला। इसे प्रूफ करने के लिए मैं आपको दो तीन बात बताऊंगा, वो समझ में आनी चाहिए। एक तो मैंने लेक्चर वन में ही आपको जनरेटिंग फंक्शन बताया है, तो वो जनरेटिंग फंक्शन है वो तुम पे आना चाहिए। मैंने पूरा डिफाइन किया है, आप लेक्चर वन देख सकते हैं और पूरी प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है मैंने, ठीक है, एक तरफ से पूरी डिफरेंशियल इक्वेशन हो जाएगी। तो चलिए इसका हम देखते हैं क्या है जनरेटिंग फंक्शन, इसे हम कैसे कैसे प्रूफ करते हैं। तो वी हैव जनरेटिंग फंक्शन हम जानते हैं one minus two z x plus z square की power minus half equal sigma n equal zero से इंफिनिटी जेड की power n P n x. ये मैंने प्रूफ कराया बड़े प्यार से आपको, ठीक है। चलिए हमने क्या देखा कि अगर z के रेस्पेक्ट डिफरेंशियल कर देते हैं तो तो ठीक है, अगर x के रेस्पेक्ट करते तो ना इसका डिफरेंशियल हो रहा, ना इसका, ना इसका। तो मैंने यहां क्या देखा, सिर्फ z के रेस्पेक्ट डिफरेंशियल करिए दोनों तरफ, तो differential with respect to x both side, minus के half one minus two z x plus z square की power minus three by two अंदर का करेंगे तो यहां आया माइनस के टू जेड, जेड के रेस्पेक्ट कर रहे हैं टू एक्स आया और प्लस के आया अंदर का टू जेड। इधर देखिए अब सिग्मा एन इक्वल जीरो से इन्फिनिटी एन जेड की power n minus one P n x. मैंने दोनों ओर x के रेस्पेक्ट डिफरेंशियल कर दिया, z के रेस्पेक्ट। यहां से माइनस टू कॉमन ले लूं तो ये कट जाएगा, तो माइनस टू कॉमन लेने पर यहां क्या बचेगा, x minus z, one minus two z x plus z square की power minus three by two equal to sigma n equal zero से इन्फिनिटी एन जेड की power n minus one P n x. कोई परेशानी? इसमें दोनों ओर मल्टीप्लाई कर दो इसकी पावर वन की, तो यहां क्या रह जाएगा, या ऐसे लिख दीजिए जैसे तुम्हें पसंद आए, one minus two z x plus z square की पावर माइनस हाफ, एक पावर को नीचे ले गए, equal to sigma n equal zero से इन्फिनिटी एन जेड की power n minus one P n x.
अब इसको देखो यहाँ माइनस हाफ ही तो रह जाएगी, एक पावर ये नीचे आ गई। अब इसकी मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो यहां बचेगा x minus Z, इसकी जगह पे आप क्या लिख सकते हो, देखो ये और ये सेम, तो इसे लिख सकता हूं सिग्मा एन इक्वल जीरो से इन्फिनिटी जेड की power n P n x. ये इधर गया मल्टीप्लाई में, तो one minus two z x plus z square sigma n equal zero से इन्फिनिटी जेड की power n minus one P n x.
फिर समझ लीजिए, ये तो मैंने इधर भेज दिया, ये रह गया, इसकी जगह पर ये वैल्यू यहां रख दी। बस अब आपको दोनों ओर z की पावर n के कोफिशिएंट लेने हैं, तो मैं लिख रहा हूं equating the coefficient of z की पावर n both side. तो चलिए मैं पहले यहां बताऊंगा, मैंने बताया था कुछ अलग से बताऊंगा। यहां रफ देख लीजिए, सिग्मा मैंने कहा z की power n plus one P n x, मैंने कहा यहां सिग्मा z की power n minus one P n x, मैंने यहां कहा z की power n plus two P n x, मैंने यहां कहा z की power n plus one into यहां n और पी एन एक्स, मैंने यहां कहा n z की power n minus two P n x. अब मुझे इन सब में से z की पावर n का कोफिशिएंट लेना है। अब तो मैं समझा रहा हूं क्योंकि ये समझ में आ गया तो छह फॉर्मूले क्लियर होते चले जाएंगे, ठीक है।
यहां मुझे z की पावर n का कोफिशिएंट लेना है, क्या लेना है, z की पावर n का। तो यहां n प्लस वन क्या होना चाहिए था, यहां n होना चाहिए, तो n इक्वल कितना हो गया, n माइनस वन। इसका मतलब यहां z की पावर n का कोफिशिएंट निकलेगा ये। फिर समझ लो n की जगह पे क्या रखूं जो n हो जाए, n माइनस वन, तो यहां रख दो ये आंसर। यहां n माइनस वन है, इसकी जगह पे क्या रखना था मुझे, n, तो n बराबर क्या हो गया, n प्लस वन, तो ये कोफिशिएंट निकल आया, लो n प्लस वन। यहां देखो n प्लस टू है, तो n plus two equal to मुझे यहां n रखना था पूरा, तो n बराबर क्या होना चाहिए बोलो, n माइनस टू, तो यहां n हो जाएगा तो यहां क्या होना चाहिए, n माइनस टू। इधर देखो यहां मुझे n प्लस वन है, यहां n रखना है, क्या रखना है, n, तो n की जगह पे क्या होना चाहिए, n माइनस वन। तो देखो ये n बचा है, यहां होगा n minus one p n minus one x, यहां रखो या मत रखो। यहां देखो n minus two equal to n रखना है, तो n बराबर क्या हो गया, n प्लस टू, तो या की जगह पे हो जाएगा n plus two p n plus two x. अब तो क्लियर समझ में आ गया होगा। अब इधर देखिए x की इसमें मल्टीप्लाई होगी तो यहां z की पावर n ऑलरेडी है, तो z की पावर n का कोफिशिएंट एक तो x आएगा और एक यहां आएगा पी एन एक्स माइनस, अब z की इसमें गुणा होगी तो कितना हो गया, n प्लस वन, और मुझे लाना है n, तो यहां क्या हो जाना चाहिए, p n minus one x. n plus one हो जाता देख लो तो क्या हो जाएगा, n माइनस वन। इधर आइए, इस वन की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ज्यों की त्यों रह जाएगा। यहां है n माइनस वन और मुझे चाहिए z की पावर n, तो यहां क्या रखूं जो n आ जाए, n की जगह पर n प्लस वन, इसका मतलब ये n प्लस वन और यहां भी n प्लस वन। अब यहां देखिए इस z की कोफिशिएंट यहां 2x तो आएगा ही, माइनस के 2x। अब z की इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो z की पावर n रह जाएगा, तो z की पावर n को कोफिशिएंट एक तो 2x आ गई है और यहां n और यहां आ गया pnx। अब z स्क्वायर का कोफिशिएंट मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां हो जाएगा n प्लस वन, तो क्या रखें n की जगह पर जो यहां n हो जाए n माइनस वन, तो यहां हो जाएगा इसकी जगह पर n minus one p n minus one x. बस अब इसको सरल करना है। देखो ये इधर आ जाएगा प्लस हो जाएगा ये वाला टर्म, और कॉमन क्या क्या आएगा यहां, ये पूरा कॉमन आएगा तो यहां बचेगा इधर आके टू एन प्लस वन बचेगा, क्या क्या common, x p n x.
अब देखिए ये यहां कितना है एक और यहां कितना है एन माइनस वन, ये माइनस वन ये माइनस वन या इधर ले जाओ तो यहां बचेगा n plus one P n plus one x. यहां इधर देखो एन माइनस वन तो है इसका कॉफिशियंट, इसका कॉफिशियंट इधर जाएगा तो एक हो जाएगा प्लस का, क्योंकि यहां माइनस है, प्लस वन बाहर P n minus one x, ये कट गया, क्या बचा यहां पर टू एन प्लस वन बाहर x P n x equal to n plus one P n plus one x plus n P n minus one x. देख लीजिए यही फॉर्मूला है, यहां माइनस का है, ये किसका है माइनस प्लस का, यही सही है, यहां n प्लस वन है, क्लियर। तो फॉर्मूला सेकंड देखिए, अब इसमें क्या है कि यहां x के रेस्पेक्ट भी डिफरेंशियल हो रहा है, तो हम पहले z के रेस्पेक्ट करेंगे, फिर x के करेंगे, फिर दोनों को मिला देंगे और आंसर आ जाएगा। कैसे देखिए, we have generating function one minus two z x plus z square की power minus half equal to sigma zero से इंफिनिटी z की power n P n x. तो differential with respect to z both side, तो इसका हो गया माइनस एक बटे दो one minus two z x plus z square की power minus three by two, अंदर का माइनस के टू एक्स प्लस के two z equal to sigma n equal zero से infinity n n minus one P n x. कोई परेशानी, माइनस टू कॉमन लेके काट दीजिए तो यहां आएगा x minus z one minus two z x plus z square की power minus three by two sigma n z की power n minus one P n x. यहां आप लिख लेना अगर मैं भूल जाता हूं तो। पूरे में z की मल्टीप्लाई कर दो, जरूरत पड़ेगी बताऊंगा कब। तो यहां x minus z into z one minus two z x plus z square की power minus three by two n equal zero से इंफिनिटी एन जेड की पावर एन रह गया। अगर जेड की मल्टीप्लाई करोगे तो इधर भी करनी होगी, तो यहां कितना रह गया ये, और पी एन एक्स, इसे सेकंड मान लो और इसको फर्स्ट मान लो।
अब एक बार हमें x के रेस्पेक्ट डिफरेंशियल और करना है, तो by first differential with respect to x, तो यहां देखिए माइनस के one by two, one minus two z x plus z square की power minus three by two, अंदर का हो गया माइनस के टू जेड क्योंकि x के रेस्पेक्ट कर रहे हैं। इधर देखिए सिग्मा n इक्वल जीरो से इंफिनिटी, ये तो कांस्टेंट है, इसका differential p dash n x. अब माइनस टू से ये कट गया, बचा यहां z, one minus two z x plus z square की power three by two equal to sigma n equal zero से इंफिनिटी z की power n p dash n x. अब इसकी वैल्यू देखिए, ये पूरी इसकी वैल्यू ये यहां रख दीजिए इस जगह पर, तो मैं लिखे देता हूं पुट इन सेकंड, तो यहां x माइनस जेड और इसकी वैल्यू ये रही सिग्मा n इक्वल जीरो से इंफिनिटी z की power n p dash n x, ये और यहां क्या है इक्वल सिग्मा n इक्वल जीरो से इंफिनिटी n z की power n p n x. बस दोनों ओर z की पावर n के कोफिशिएंट लेने हैं, तो equating the coefficient of z की पावर n बोथ साइड, तो यहां x आएगा एक तो और आएगा p dash n x minus z की इसमें गुणा होगी तो कितना हो गया बोलो n प्लस वन, और मुझे लेना है केवल n, तो यहां क्या हो जाएगा p dash n minus one x. अभी बताया था ना इधर, इधर देखिए यहां n p n x, तो ये फॉर्मूला लाना था, इसको यही बराबर आ गया, सेम देख लीजिए। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, आगे जरूरत पड़ेगी, x p dash n x equal n p n x plus p dash n minus one x, ऐसे भी इसे हम लिख सकते हैं। तो ये दो फॉर्मूले आपके थोड़े बड़े थे, अब इन्हीं फॉर्मूलों से सेट करके थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स कर जाऊंगा, बस आप पूरी वीडियो देखते रहें। अगर आपको मेरा कोई भी टॉपिक सर्च करना हो तो उसके साथ आप चैनल का नाम जोड़ दें। जैसे आपको बेसल फंक्शन आपको सर्च करना है तो आप लिखेंगे Bessel function BSc coaching Aligarh, सबसे ऊपर निकल के आ जाएगा। ठीक है, चलिए तो हमने दो फॉर्मूला कवर कर लिए, फर्स्ट और सेकंड मैंने लिख दिए। इसे हम अब प्रूफ कर रहे हैं। इसे प्रूफ करने के लिए हमने बस फर्स्ट फॉर्मूला याद रखना है। फर्स्ट फॉर्मूला का एक बार x के रेस्पेक्ट डिफरेंशियल करेंगे और ये वैल्यू मिल जाएगी सेकंड फॉर्मूला की। तो सेकंड फॉर्मूला की ये वैल्यू उस फॉर्मूला में रख देंगे और ये प्रूफ आ जाएगा। चलिए कैसे, तो we have फॉर्मूला फर्स्ट ये लिख रहा टू एन प्लस वन बाहर x P n x equal to n plus one P n plus one x plus n P n minus one x. Differential with respect to x both side. तो इसका यहां टू एन प्लस वन ये तो कांस्टेंट है, इसकी तो मल्टीप्लाई इसका डिफरेंशियल प्लस फिर यहां ले चलो साथ में, ये तो हमारा कांस्टेंट था, हमने इसकी मल्टीप्लाई करी इसका डिफरेंशियल, अब इसकी मल्टीप्लाई करो तो इसका डिफरेंशियल हो जाएगा वन। आगे आइए, n प्लस वन इसका डिफरेंशियल हो गया p dash n plus one x, इसका differential p dash n minus one x. हमें ये वैल्यू मिल गई है, इसकी वैल्यू कहां से लाएं, जो यहां रख दें, ये रही। तो by second formula x p dash n x equal क्या, n P n x plus p dash n minus one x, put in second, ये मैंने सेकंड मान लिया। तो यहां ये तो कांस्टेंट है टू एन प्लस वन, इसकी वैल्यू ये रही n P n x plus p dash n minus one x plus two n plus one बाहर P n x equal to n plus one p dash n plus one x plus n p dash n minus one x. इसमें यहां मैंने देखा ये वाला और ये वाला सेम है, तो अगर मैं इस पूरे को कॉमन ले लेता हूं तो यहां तो बचेगा n और यहां बचेगा इसका कोफिशिएंट वन। कॉमन क्या क्या लिया था, ये पूरा लिया था कॉमन, ये आ गया, और पी एन एक्स लिया था आपने। अब इसकी मल्टीप्लाई इसमें भी होगी plus two n plus one p dash n minus one, यहां क्या है n plus one p dash n plus one plus n p dash n minus one x. हमने देखा ये और ये सेम है तो इसको इधर ले आइए, यहां n plus one two n plus one P n x, ये इधर आएगा तो यहां टू एन प्लस वन ये माइनस एन हो जाएगा, क्या common, p dash n minus one, यहां बचा n plus one p dash n plus one x. चलिए n प्लस वन और टू एन प्लस वन, ये टू लिख रहा है, पी एन एक्स, यहां बचा n plus one p dash n minus one equal to n plus one p dash n plus one x. हमने क्या देखा, एन प्लस वन कट गया, इसे आप इधर ले जाइए, इसके पास जाएगा ये वाला, यहां बचेगा two n plus one p n x, यहां बचा p dash n plus one x, ये इधर गया माइनस के p dash n minus one x, ये भी मैंने आपका प्रूफ कर दिया। अब क्या रह गए हैं, तीन रह गए हैं, चलिए उनको भी कराते हैं। चलिए तो अब हमारे पास फोर्थ फॉर्मूला आ गया है, तीन तो हम कंप्लीट कर चुके, ठीक है। तो फोर्थ फॉर्मूला को सिर्फ क्या है, सेकंड फॉर्मूला लेंगे और थर्ड फॉर्मूला लेंगे, और थर्ड में से सेकंड माइनस कर देंगे या सेकंड में से थर्ड माइनस कर दो, आंसर आ जाएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो we have second and third formula. Second formula कहां है आपका, ये रहा, इसे लिखो इसे n p n x equal, इसको जो की त्यों रख लो x p dash n x. जब आप इसकी वैल्यू निकालेंगे तो ये इधर माइनस में जाएगा, minus p dash n minus one x, ये फर्स्ट। सेकंड फॉर्मूला थर्ड ये रहा, टू एन प्लस वन बाहर p n x equal p dash n plus one x minus p dash n minus one x, second minus first, तो इसमें से इसे माइनस करो तो two n plus one minus n, बाहर क्या common p n x equal, इसमें से इसे माइनस करो p dash n plus one x minus x p dash n x, इसमें से इसे माइनस करेंगे तो ये कट जाएगा क्योंकि ये प्लस का हो जाएगा। यहां क्या बचा n plus one p n x equal p dash n plus one x minus x p dash n x. तो यहां आपका ये पी एन एक्स है केवल, ये ध्यान रखोगे गलती से लिख गया है, ये आपका फॉर्मूला प्रूफ हो गया। चलिए तो अब फिफ्थ फॉर्मूला को लेते हैं। इसमें केवल सेकंड फॉर्मूला और फोर्थ फॉर्मूला यूज होगा, कैसे कैसे होगा वो देखना है आपको, अच्छी तरह से आने चाहिए। ये फॉर्मूला मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी आ जाते हैं और प्रूफ करने के लिए तो दो फॉर्मूला जो पहले और दूसरे थे वो सब आने चाहिए। ये तो छोटे छोटे हैं, बस आपको इन्हें चार चार पांच पांच बार रिपीट करने की जरूरत है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं फोर्थ फॉर्मूला लिखता हूं, बाद में सेकंड कैसे यूज करेंगे वो बताऊंगा। तो बाई फोर्थ फॉर्मूला ये रहा, बाई फोर्थ फॉर्मूला।
तो n plus one P n x equal to p dash n plus one x minus x p dash n x. इसे कुछ मत मानो अभी, बाद में मान लेंगे। इसमें मैं पुट कर रहा हूं n equal n minus one, तो यहां क्या रह जाएगा, केवल n, यहां p n minus one x, n minus one रखने पर यहां p dash n x minus x p dash n minus one x. अब इसे फर्स्ट मान लीजिए, ठीक है। आइए सेकंड फॉर्मूला की जरूरत पड़ेगी, बाय सेकंड फॉर्मूला। तो पहले मैं इसे लिखे देता हूं n P n x equal x p dash n x, और ये इधर जाके आएगा minus p dash n minus one x. इसमें x की मल्टीप्लाई कर दूं तो ये कट जाएंगे, तो इसमें x की मल्टीप्लाई करो तो यहां आएगा n x p n x, इधर आएगा x square p dash n x minus x p dash n minus one x. बस आंसर तैयार, फर्स्ट माइनस सेकंड कर दो। तो ऐसी बातें ध्यान रखनी है कि ये फॉर्मूला कब आता है, ये कब आता है, और ध्यान जब ही रख सकते हो जब चार चार पांच पांच बार करो, एक बार नहीं, ठीक है। तो मैं कर रहा हूं फर्स्ट माइनस सेकंड, तो यहां फर्स्ट है, इसमें से इसे माइनस करिए तो n p n minus one x minus n x p n x, इसमें से इसे माइनस करिए तो p dash n x minus x square p dash n x, इसमें से इसे करोगे तो ये जीरो हो जाएगा। क्या कॉमन, एन कॉमन, तो p n minus one x minus x p n x, इसमें वन माइनस एक्स स्क्वायर बाहर पी डैश एन एक्स। देख लीजिए यही प्रूफ है, आगे का पीछे, पीछे का आगे हो गया है, तो यही आपका प्रूफ है। अब मैं उम्मीद करता हूं कि आप जो सिक्स फॉर्मूला छोटा सा वो भी वो आप करेंगे और कमेंट में बताएंगे कि हमने सिक्स फॉर्मूला कर लिया, ठीक है।